The Dark Tower ये एक fantasy action movie है जो कि आपको हिंदी डब में देखने को मिल जाती है और इसकी हिंदी डबिंग बस काम चलाओ की गई है बस और बहत्रिंग की जा सकती थी पर काम चलाओ है काम चल जाएगा टेंसन मत लिजिए इससे देखने के लिए आपको अल्मुस्ट देख सकते हैं तो वह अजीवो गरीब चीजे क्या है एंड उस बच्चे के पीछे कुछे बुरे लोग पड़े हुए हैं तो वह बुरे लोग क्या है और इसमें एक टावर का भी concept है तो उस टावर का क्या concept है और फिल्म में आगे constitution turn आता है ये सजाने के लिए तापको ये फेल्म को बस ठीक ठाक सा है इसमें जितना भी action देखाए गया ठीक ठाक सा है थोड़ा सा action को और ज्यादा देना चाहिए थोड़ा action की कमी लगती है फिल्म में आपको ज्यादा drama देखने को मिलता है जो कि थोड़ा सा slow pace है और overall फिल्म देखने में अच्छा लगता है आप फिल्म के बारे में जाना चाहते हैं कि फिल्म में आगे क्या होगा तो ये एक अच्छी बात है पर थोड़ा सा और action को add किया जाता फिल्म के अंदर तो फिल्म बहुत ही अच्छी बन सकती थी और engaging बन सकती थी थोड़ी से action की कमी इसमें लगता है action की बात कि तो वही आपको monster roll action देखने को मिलेगा थोड़ा बहुत fight sequence भी देखने को मिलेगा तो वही सब आपको action देखने को मिलता है पर ज्यादा नहीं देखने को मिलता है थोड़ा सा कमी action का लगता है पर overall ठीक ठाक सी फिल्म है पर promise के बात करो तो इसमें आपको अच्छे star cast देखने को मिलते हैं बड सब देखने में अच्छा लगता है और जितना भी सीजाई वेफेक्स का work किया गया है वह सब ठीक ठाक सा है मतब कहीं कहीं आपको थोड़ा बहुत flow देखने को मिलता है पर overall अच्छा है disappointment नहीं होगा और फिर यहीं कहानी में आपको कुछ भी नया पन देखने को नहीं मिलत मिसिंग है फिल्म देखने में उतना ज्यादे excitement नहीं लगता है तब भी फिल्म ठीक ठाक सा है enjoyment मिलता है यदि आप अपना expectation को कम कर लेंगे तो तो गैस इस फिल्म को लेकर मैं फाने वरिट है कि ये एक one time watchable movie है expectation को कम करके इस फिल्म को देख सकते हैं enjoy करेंगे तो मिलते है करने बिडियों मतरता के लिए जाहें दूंदे मातरम